अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's kitchen. आज मैं आपके साथ एक परफेक्ट और basic chocolate sponge cake की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सॉफ्ट स्पंज बनता है और बिल्कुल बेकरी में जिस तरह का आपको क्रीम केक या frosting वाला केक मिलता है, सेम वही टेस्ट और वही फ्लेवर आपको मिलेगा। बर्थडे केक बनाना हो या एनिवर्सरी केक या किसी भी स्पेशल ओकेजन के लिए आपको केक तैयार करना हो तो इस स्पंज केक पर आप अपनी मर्ज़ी की frosting करते हुए एक ज़बरदस्त सा केक तैयार कर सकते हैं। इस पर आप cream frosting, butter cream frosting या अपनी फेवरेट किसी भी तरह की frosting का इस्तेमाल कर सकते हैं और डिफरेंट टाइप की frosting की रेसिपीज़ भी अक्सर वीडियोस में मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करेंगे रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने छः इंच का एक केक पैन लिया है। आपने देखा है कि पहले मैंने इसको हर तरह से ऑयल से ग्रीस किया है और फिर उसके बाद इसमें बटर पेपर भी लगा लिया है। सबसे पहले बेकिंग पैन को इस तरह से तैयार करके एक साइड पर रख देंगे और अगले स्टेप में अब हम केक बैटर तैयार करेंगे। बैटर बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सिंग बॉल में तीन अंडे लिए हैं। अब एक इलेक्ट्रिक बीटर से इनको एक मिनट तक बीट करेंगे। इस केक स्पंज को अगर आप परफेक्ट बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ सारी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कीजिएगा और वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा ताकि आपसे कोई भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट मिस ना हो और आपका केक ख़राब ना हो। एक मिनट तक बीट करने के बाद अब इसमें हम 90 ग्राम शुगर शामिल करेंगे और इस शुगर को यहाँ पर मैंने मेजरमेंट वाले हाफ कप में लिया है ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि मेजरमेंट वाले कप से इसकी क्वांटिटी कितनी बनेगी। आप देख सकते हैं। बेकिंग का शौक़ है तो आपके पास एक किचन स्केल भी ज़रूर होना चाहिए। हर जगह बहुत ईजीली मिल जाता है क्योंकि बाज़ औक़ात कप के साइज़ में या कप की मेजरमेंट्स में भी डिफरेंस आ जाता है। तो अब यहाँ पर हमें इसको बहुत अच्छे से बीट करना है। कम से कम 10 से 12 मिनट तक इसको हम इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से बीट करेंगे। ये स्टेप इस केक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस केक में हम बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। अक्सर आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि आपने स्पंज केक में बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया तो केक कैसे फूलेगा, लेकिन यकीन मानिए अगर आप एक बार इस रेसिपी को as it is step by step और सारी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए बनाएंगे तो केक बहुत ही परफेक्ट और स्पंजी बनेगा, फूलेगा भी। तो आप देखें 10 से 12 मिनट तक बीट करने के बाद अंडों का टेक्सचर टोटली चेंज हो गया है। ये कितना स्मूथ और सिल्की हो गए हैं, कलर भी लाइट हो गया है और बहुत ही फ्लफ़ी भी हो गए हैं। तो अब हम 70 ग्राम मैदा लेंगे जिसको मैंने मेजरमेंट वाले वन कप में लिया है। आप देखें हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा है, तकरीबन एक से डेढ़ टेबल स्पून के जितना। किचन स्केल है तो फिर आप लाजमी वेट करके ही लें। और इसके अलावा हम लेंगे 20 ग्राम cocoa powder जो कि तकरीबन वन फोर्थ कप है और इन दोनों को अंडों में छान कर शामिल करेंगे, लेकिन सारा मिक्सर इसमें एक साथ ऐड नहीं करना। चार से पाँच पोर्शंस में डिवाइड करके इसको थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे, एक एक दो दो टेबल स्पून के जितना। और एक रबड़ स्पैचुला की मदद से इस तरह से बहुत ही जेंटली हल्के हाथों से इसको फोल्ड करेंगे। और फोल्डिंग का मेथड यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, इस तरह से फोल्ड और कट के मेथड को फॉलो करते हुए इसको फोल्ड करेंगे।
तो यहाँ पर मैंने सारे मैदे को बैटर में थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करके फोल्ड कर लिया है और बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम बेक करेंगे। आप इसको पतीले में भी बेक कर सकते हैं और अवन में भी। अगर अवन में बेक करना है तो पहले अवन को प्रीहीट कर लें। 160 सेल्सियस पर इसको 35 से 40 मिनट के लिए बेक कर लें या इतनी देर तक जब तक कि केक अच्छे से बेक हो जाए। केक को निकालने से पहले साफ नाइफ़ या वुडन स्टिक को इंसर्ट करके चेक कर लें। बैटर को पैन में डालने के बाद इस तरह से टैप करेंगे ताकि अगर इसमें कोई एक्स्ट्रा एयर बबल हो तो वो निकल जाए। तो अब इसे हम बेक करेंगे। बेक करने के लिए यहाँ पर मैंने पतीले को प्रीहीट कर लिया था 10 मिनट के लिए। पतीले की बेस में आप देखिए मैंने नमक की एक लेयर बिछा दी है और उसके ऊपर स्टील का एक स्टैंड रख दिया है। इसके ऊपर हम केक टिन रखेंगे और फ्लेम को बिल्कुल हल्का कर देंगे। हल्की आंच पर इसको 35 से 40 मिनट तक बेक कर लेंगे। तो 35 मिनट के बाद केक को चेक कर लेंगे इस तरह से सेंटर से। ये देखें केक बहुत अच्छे से बेक हो गया है। तो बस अब इसको निकाल कर पहले रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा होने देंगे और फिर उसके बाद केक को मोल्ड में से निकालेंगे। यहाँ पर मैंने केक को बहुत अच्छे से रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया है। मोल्ड में से निकाल कर बटर पेपर को रिमूव कर देंगे। तो ये देखें केक पर frosting करने के लिए अब इसे हम 3 लेयर्स में काट लेंगे। आप 2 लेयर्स में भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। मेरे पास ये केक कटर है, आप नाइफ़ की मदद से भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। धागे से कटिंग करना भी मैं आपको सिखा चुकी हूँ। तो ये देखें बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा के बगैर हमने इस केक को तैयार किया है और आप देखें कितना स्पंजी है। इसके अलावा हमने इसमें ऑयल, बटर या घी वगैरह भी ऐड नहीं किया। तो एक बार इस रेसिपी को as it is step by step सारी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीनन आपको ये sponge cake की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।